Hello guys, your English tutor के इस एक और नए लेसन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज का लेसन जो है वो हमारे पास Principal Verb, और इससे पहले मैं आपको पढ़ा चुका हूँ verb के बारे में, action verb के बारे में आपको बता चुका हूँ, और आज जो बताऊंगा मैं आपको बताऊंगा Principal Verb के बारे में। इसका मीनिंग समझाऊंगा कि क्या ये मीनिंग इसका बोलता है, और कुछ एग्जाम्पल आपके सामने लिखे हुए हैं जो कि मैं आपको समझाऊंगा, जिससे आपको ये आइडिया क्लियर हो जाएगा कि आप अपनी लैंग्वेज में और आपकी क्लासेस आपकी एजुकेशन में ये कैसे काम आपके आ सकती है। तो चलिए टॉपिक पे एक बार स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आपको मैं बता दूं, अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब एक बार कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ग्रामर से रिलेटेड और स्पीकिंग की सारी क्लासेस की वीडियोज़ मिलती रहेंगी। तो चलिए हम पहले इसका मीनिंग पढ़ लेते हैं। मीनिंग की बात करें तो बोलता है principal verb are those verbs that express action by themselves. मतलब यहाँ बोला कि Principal Verb वो verb हैं जो एक्शन आपको बता चुका हूँ, इससे पहले वीडियो मैंने एक्शन पढ़ाया था, नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं। तो यहाँ बोला principal verb those verbs that express action by themselves, मतलब कि जो सब्जेक्ट की बात होगी वहीं दिखाया जाएगा कि एक्शन। मतलब यहाँ पे सिंपल से एक एग्जांपल समझाता हूँ आपको, ऐसे समझ में भी नहीं आएगा। The bird sings beautifully, मतलब यहाँ समझ में आई आपको कि ये एक्शन, ये जो हमारे पास सब्जेक्ट है या नाउन जो भी बोल लो आप इसको, the bird sings beautifully, action क्या है, sings, the bird sings beautifully, मतलब कि एक्शन इसने खुद परफॉर्म किया। तो डेफिनेशन बोलती थी principal verb are those verb, principal verbs are those verbs that express action by themselves. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट ही अपने आप एक्शन परफॉर्म कर रहा है। जैसे बोला the farmer ploughed the field, farmer ने क्या किया, खेतों में हल चलाया। I like chocolate, तो मैं क्या पसंद करता हूँ, चॉकलेट। तो यहाँ सिंपल सी एक चीज़ है कि जो एक्शन वो Principal Verb है वही क्या कर रही है, एक्शन को परफॉर्म कर रही है। कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे है नहीं इस काम को करने के लिए। ऑब्जेक्ट का आपको अगर नहीं पता वो भी वीडियो आपको चैनल में मिल जाएगी। रमन वॉचेज टीवी, रमन क्या देखता है, टीवी देखता है। तो यहाँ ये सिंपल से जो केस होते हैं ना, ये हमारे क्या है, Principal Verb है, जिसमें क्या है कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता, ऑब्जेक्ट की बजाय जो सब्जेक्ट होता है खुद एक्शन को परफॉर्म यहाँ पे करता हुआ आपको दिखता है। ये हमारे पास है Principal Verb. ये छोटा सा टॉपिक, बिल्कुल सिंपल टॉपिक है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका कोई डाउट हो तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, आपको मैं उसका रिप्लाई दूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।